MP Board के Class 12 के सभी विद्यारती ध्यान दिए आपका जो चार मार्च का एकदम जो असली पेपर है ठीक है यहाँ पेपर में आपको बता दिया है पूरा पेपर देख लिए यहाँ पर में पहले आपको पेपर फिर से बता दे रहा हूं ठीक है और हम आज जो आपका question number 3 है याने की section B उसको पूरा solution उसका complete करने जा रहे है ठीक है इसके पहले देख लिए एक बार पेपर को आप देख लिएगा यह आपका पेपर था ठीक है यही पेपर आपका आने वाला है MP Board में चार मार्च के दिन का यहाँ पेपर है ठीक है जिस बच्चे को वास्तों में 80 में 80 नंबर चाहिए ठीक है वहाँ इस पेपर में बताएगे सारे question को एक बार याद कर लिएगा उसके अलावा भली एक्स्ट्रा पढ़िएगा ठीक है क्योंकि रिक्सवाजी आप थोड़ा सा कम लीजेगा English का मामला है ठीक है थोड़ा सा रोंग भी चला जाता है कभी-कभी तो यह IMP question भी में साथ में बताऊंगा पूरी चीज़े आपको यहां से देखिए यह आपका paper हो गया है यह question number 8 है यह question number 9 आटो का यह question number 9 इसके इन सोट ले लिजेगा ठीक है तुरत क्योंकि मैं आपको question number 3 से solve इसका करवाने जा रहा हूं इसके बाद मैं यहां से यह आपका question number 10 से आपके जो ठीक है बुक से उसके question answer है यहां से question number 11 यह question number 12 ठीक है question number 13 और 14 और यह आपका अन्तिम जो है question number 15 तो यह तो मैंने आपको पूरा paper बता दिया आईए अब हम यहां से ठीक है यह section B में जो दिया गया है poster prepare a poster to public avoid plastic ठीक है यानिकी plastic से को आपको लोगों को क्या करना है मना करना है उसका use ना करें ठीक है इसका solve यहां से देखेंगे ठीक है इस तरह से आपको poster बनाना है say no to plastic say का means होता है ना कहे ठीक है no say मतलब इसका लोग नहीं करना है तू प्लास्टिक नॉन बायो डिक डेवल यानिकी जो हमारा वातवरान है वो दूसित होता है किसके कारण प्लास्टिक के कारण इसके बाद में burning कि यू सें एयर पोल्यूशन को burning का मतलब होता है जलाना क्यू सें के कारण air pollution हवा प्रोदूशन होता यानि की हमारा जो वायू प्रोदूशन वह किसके कारण होता है यह हम इस प्लास्टिक को जलाएंगे इससे ठीक है डंपिंग पोलिबेक्स यह लिदि हम यह जो प्रदूसन होगा और टॉक्सिक केमिकल क्यूसेस लंग्स केंसर यहने कि हम फेपड़ों का केंसर होता इसके ठीक है रसाइनों के उप्योग के खारण ठीक है इंसिटेट यूज इनकी जगहां पर आपको उप्योग करना है ठीक है इस दिखी में हिंटे यहां पर आपको दे से लिखना है ताकि आपका जो चार नमबर है वह पक्का हो जाएगा चलिए इंसिटेट यूज का मतलव होता है इसके अलावा आपको उप्योग कर सकते हैं पेपर बेक्स ठीक है जूड बेक्स किलोध बेक्स ठीक है कपड़ों का बना हुआ आपका जो थेला बोलते या बे इस्टेक्चर बनाना है ताकि आपका जो नमबर है वह नहीं गटे ठीक है चलिए इसके बाद में यहां से आप इसको इसको इसके इन सोट ले लिजेगा दूसरा जो पोस्टर है वहां देखिए आपका ठीक है राइड दा हैल्प ओप दा क्यूज गिवन डिजाइन उनका हत्या जो हो रही है उस पर आपको एक पोस्टर यहां पर बताना है ठीक है तो यहां पर देखिए बहुत ही सिंपल सा है डोंट भी क्रूल टू एनिमल्स क्रूल का मज़ता है निर्दई होना क्या होता है निर्दई होना ठीक है याने कि इनके प्रति जो क्रूरता हमा उन्हें हम पनाा दे जदी हम जानवरों को सुरक्षित रखेंगे तो हमारी धरती सुरक्षित रहेगी सिंपल सा लिखना एक इतना सा लिखो चलिए इसके बाद में यदि हम आगे की बात करें तो यहां पर देखिए prepare to poster आपको say to drugs है ठीक है याने कि आपको drugs का सेवन ना करें इसके लिए एक poster आपको बताना है ठीक है चलिए यह जो poster है यह आपका इस तरह से प्रस्ण भी आता है ठीक है यह design unattractive and effective ठीक है poster against use of drugs इस नवाम से आपका यह question आएगा ठीक है चार मार्ची के दिन कर दीजएगा do you love yourself ठीक है यहां से देख लिजए do you love yourself याने कि आप क्या सोयम को प्यार करते हो ठीक है and your family और आपके ठीक है परिवार वालों से प्रेम करते हो if yes then यदी हा तो फिर say no to drugs नसे का 7 ना करे ठीक है तो drugs lead to destruction याने की जो है तभाई की और जो ड्रक्स है वो हमेशा ले जाता है किसके और ले जाता है आपको एक तभाई की और याने हम बोल सकते हैं नर्क की और आपको धक्यलता है ठीक है चलिए इसके बाद में जो आपका अंतिम एक तरह का और पोस्टर में यहां पर explain करूँगा ठीक है design an attractive poster on behalf of indoor police to educate and warn ठीक है people against unclaimed articles इसका मतलब क्या है design an attractive poster आपको एक आकरसित poster बनाना है बिहाप की और से किसकी और से indoor police की और से to educate को एजुकेट ने सिक्षा सिक्षित करे यह सिक्षा करने को सिक्षित करने को and warn people जो लोगों को चेताओनी भी दे against केविरुद unclaimed articles ठीक है जिसका कोई भी मालिक ना हो एससी वस्तुवों को छूने से टोइस बैक्स मोबाइल ठीक है और कोई भी आप वहां पर आपको रपको आइटम के लिखा होगा जरूरे नहीं इसा ही आएगा कुछ भी आइटम देगा ठीक है यहाँ पर इंदा पब्लिक प्लेस या पिर ट्रेन पर या बस पर ठीक है कहीं भी देदेगा ठीक है अब इस तो यू केन एवर्ट ठीक है यदि आप चोकन ने हो तो आप क्या करते ऑडी से को व मतलए होगा लिएâte यदी आप चोकनने हो तो आप टाल सकते हो क्या टाल सकते हो इक बम बलाश्त ताल सकते हो वेन यू नोटीज एनी अनक्लेम्ड यदि आपको कोई ऐसा चीजे मिले यह नोटीज करें आप जिसका कोई मालिक ना हो जैसे यहां पर नाम देगा हो ठीक है वह नाम आपको उतार देना इसे कैसे तोल्स हो गया है ठीक है मुबायल हो गया बेक्स हो गया है यह सारी चीजे ठीक है इसके बाद में यहां पर लिख दिएगा इमीडेटली यानि कि तुरंत ही कंटक्ट नियरेस्ट पुलिस स्टेशन या फिर हंड्रेट कर दे डायल ठीक है जो कि आजकल तो आप करते ही होंगे लड़ाई जगडे में हेल्प इंदर पुलीस ठीक है वी विल हेल्प य ठीक है यहां यहां पर है रहे है बाकि को है घृक है यहां से ए यहां सब्सका है यहां पर अप्रिश अध्यन की नथे सब्सक्राइब यहां से आप तो इतना सिंपल भी लिख सकते हो ठीक है याने कि मैंने केवल आपको एक तरीका सिखाया है घबराना नहीं है बिल्कुल भी ठीक है एंगलिस में 30-40 नंबर तो फालतों के मिलते हैं ठीक है जो कि अंसे पेसेज में यहां पर आपको दिये हुए रहते हैं ठीक है यह जो यह जो आगे पेसे दिया हुआ रहता नहीं है यह जो पेसे यह आगे का यह पेसे हम जेसे बच्चों के लिए ही दिया रहता है ठीक है मतलब आप जेसे बच्चों के लिए कि जिनको प्रसूतर याद नहीं है ठीक है उनको कुछ नहीं करना है यहां से देखिए अब मैं एक तरीका बताता हूं यहां से चीज तो गई है अब इसके बाद में यह जो पत्र है यह अगले वीडियो में मैं यहां से आपको कबर करूँगा ठीक है निभन तो आपको आता होगा एसे तो बाकि अब यहां से जो आगे वाली चीज़े हैं question answer कि आता है तो ठीक है हम नह सकते हैं चलिए यहां से समझते हैं जिसे मान के चलिए यहां पर यह question number आपका जो सेकेंड है ठीक है वाट चेंज डीड दा ओडर फ्रॉम बर्लीन क्यूस इन इसकुल देट दे ठीक है अब मान के चलिए यह आपको ना तो इसका अर्थ पता है ना ठीक है उत्तर याद है य लेकिन किसी दूसरे question का answer याद है तो आपको कुछ नहीं करना है ठीक है यहां से देखिए यह जो यह से मान के चलिए यह प्रस्न का उत्तर आता है जबकि प्रस्न यह है यहां से समझेगा आपको फिरी फिरी में 35-40 number मिलेंगे पूरी guarantee यह जब आप एक बात बताईए ठीक ठीक है कुछ न कुछ लिखके आगो जो मैं आपको तरीका बता रहा हूं ठीक है अभी वरोसा नहीं है लेकिन आपको जिस दिन result खुलेगा ना उस दिन वरोसा होगा मेरी बात पर ठीक है मैं हर वरसे ही इसी तरह से बच्चों को बताता हूं ठीक है आपको बिल्कुल चिनत यहां पर मैं लिखके भी बता रहा हूं थोड़ा सा जिसे यह प्रस्ण है वाट चेंज दिर दा ओडर फ्रॉम बरलीन क्यूस ठीक है तो यहां से आपको पता होगा कि यहां से प्रस्ण का उत्तर लिखना शिरू करना है तो इसको देखके आपको बढ़िया से इस तरह से इसके बाद में यहां से यूज इन इसकुल देट डे बस इतना लिख दिया अब जो आपको जो उत्तर याद है आगे का बस उसे पूरा लिख देना यहां से ठीक है यह फ्रेंच केम तो नो डेट आए इट वाज लास्ट लेशन इन फ्रेंच डेट ठीक है मिश्टर हैमल उडगी उदेम जो भी आपको याद है वह कोई सा भी उत्तर आपको छाप देना है ठीक है तो इस तरह से आपको पहला तरीका तो यह हो गया है ठीक है लिखने का इस तरह से करोगे तो जो एक्जामिनल होता है ना वह ढंक से गता है और देखता है यहां बच्चे ने लिखा हुवा अभी आप इसको यहां पर जिसने आपने क darle यहां पर आउर टाल देगा ऑंसर फाइफ ठीक है और वह यहांपर छोड़ देगा और लिखतेगा अनसर घैड़े अब यह आपने जोड़कर मिलेंक यहां यहां पर बढ़ा हुआ रहेगा ना तो कुछ नहीं तो दो नम्बर में से एक नम्मर तो मिलेंगे ठिक तो इस तरह से आपको तो उन बच्चों के लिए तो इस तरह आज मैंने आपको एक तरीका बता है इस तरीके से आप वास्तों में पेपर देने जाओगे ठीक है यदि आपको एक नमबर का भी यदि याद नहीं है ठीक है जब भी आपको 30-40 नमबर आने वाले यानि कि आप फैल नहीं होंगे आपक अच्छे नमबर आएंगे आपको बिल्कुल चिंता नहीं करनी है चली तो मिलते हैं अगले वीडियो में